नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं junior assistant के लिए सामान्य बुद्धि परीक्षण का ये वीडियो, और इसमें आपको मिल जाता है कोडिंग और डिकोडिंग का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको मिल जाते हैं आपकी इसी वीडियो में। तो चलिए देर न करते हुए शुरू कर लेते हैं। junior assistant के लिए हो जाता है ये वीडियो, और हमारा पहला क्वेश्चन क्या हो जाएगा आज का, तो ये हो जाता है हमारा आज का पहला क्वेश्चन। और इसमें आपसे पूछा गया है स्कीम को अगर लिखा जाता है T D I F N F के रूप में कूटित किया जाता है तो इसके बाद आपको वंडर के रूप में क्या कूट होगा, वंडर का कूट आपसे पूछा गया है क्या हो जाएगा, किस तरह से क्वेश्चन होना है वो आपको देख लेना है। इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले हमें जो है इसको लिख लेना है स्कीम को। तो यहाँ हम लिखेंगे S C H E M E scheme लिखेंगे। उसके बाद हम लिखेंगे किस तरह से जो है आपका आया है T D, T D I F N और एफ, ठीक है। ये किस तरह से आ रहा है, तो यहाँ से हम जो है इनका डिफरेंस देख लेते हैं। सबसे पहले हम इनका डिफरेंस चेक करना पड़ेगा, कितना कितना डिफरेंस इसमें आ जाता है। तो एस से जब हम टी की तरफ चलेंगे तो हमारा प्लस एक हो जाएगा एस टी, ठीक है। तो प्लस वन की यहाँ केवल बात की गई है। सी डी से चलेंगे तो फिर भी हमारा जो है प्लस वन आ जाएगा। एच और आई पे चलेंगे तो यहाँ भी हमारा प्लस वन आ जाएगा। ई से एफ की तरफ चलेंगे यहाँ भी हमारा प्लस वन आ जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि यहाँ जो है प्लस वन की सीरीज चली गई है सभी जगह पर, एम एन और ई एफ, ठीक है, ये भी आपका हो जाता है प्लस वन। उसी तरह से जब यहाँ प्लस वन आया है तो वंडर में भी हम करेंगे प्लस वन। तो वंडर में प्लस वन किस तरह से हो जाएगा, तो सबसे पहले हमें लिख लेना है वंडर को, W O N D E R, ठीक है, ये वंडर लिख लिया। इसके बाद जब हम इसको प्लस वन करेंगे तो डब्लू के बाद आपका आ जाता है डब्लू एक्स, ओ के बाद आपका आ जाता है पी, प्लस वन करेंगे, इसमें भी प्लस वन करेंगे, एन के बाद आपका आ जाता है ओ, डी के बाद आपका आ जाता है ई, ई के बाद आपका आ जाता है एफ और आर के बाद आपका आ जाता है एस, ठीक है। तो कुछ इस तरह से ये जो आपको मिलने वाला है इसका आंसर ये आपको मिलने वाला है, और ये क्या हो जाएगा X P O E F S. और ये किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ये दिया गया है X P O E F S, ठीक है। तो ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। इस तरह से ये क्वेश्चन इजी तरीके से हल हो सकते हैं, ठीक है। और आपको जो है इनकी प्रैक्टिस कर लेनी है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपकी परीक्षाओं में इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसका आंसर हमारा आ गया है डी। इसके बाद देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर हो जाता है दो, और बात करेंगे दूसरे क्वेश्चन के बारे में। तो ये पूछा गया है आपसे ए को छब्बीस के रूप में कोडित किया जाता है, बी को किया जाता है पच्चीस के रूप में और सी को किया जाता है चौबीस के रूप में कोडित किया जाता है। उसी तरह जेड को एक के रूप में कोडित किया जाता है। तो मोबाइल के लिए कोड क्या होगा, मोबाइल का कोड आपसे पूछा गया है क्या हो जाता है।
तो यहाँ जो सीरीज़ काम कर रही है वो कुछ इस तरह से कर रही है, आप देख सकते हैं। सबसे पहले हमें देख लेना है ए बी सी डी और हमें जो है ये लिख लेना है बाद तक। इसके बाद हमें इनमें से जो है 27 में से इसको माइनस करना है। सबसे पहले हम 27 देखते हैं, 27 माइनस ए करेंगे, ए हो जाता है आपका 1 पर, तो ये आपका आ जाता है 26। ठीक है, इस तरह से ये जो है सीरीज इसमें चल रही है। इसके बाद हम बात करेंगे 27 में से ही माइनस करेंगे बी, बी आ जाता है हमारा 2 पर। इसके बाद इस तरह से इसका आ जाता है 25 आंसर। बात करेंगे सी की, तो सी कितने पर हो जाएगा, उसको भी 27 में से माइनस करना है, तो सी हो जाता है हमारा 3 पर, और जब इसको माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 24। ठीक है, इसी तरह से कुछ ये सीरीज जो है यहाँ चल रही है। उसी तरह से अब आपको बताना है मोबाइल के लिए कोड क्या होगा। तो मोबाइल का कोड क्या होगा, तो बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ हम जो है मोबाइल देख लेते हैं, ये आपका हो जाता है मोबाइल। ठीक है, कुछ इस तरह से लिखा गया है। और अब इन सभी को हमें जो है 27 में से माइनस करना है। तो 27 में से एम को माइनस करना है, एम कितने पर हो जाता है, 13 पर हो जाता है, और 27 में से जब 13 घटाएंगे तो हमारा आ जाता है 14। इसके बाद फिर से हमें 27 में से माइनस करना है क्या, ओ, ओ कितने पर आ जाता है, तो ओ आ जाता है आपका 15 पर, और जब 15 को घटाएंगे तो यह आ जाएगा आपका 12। 14 और 12 दिया गया है, 14 12 दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, करेक्ट आंसर यह हो जाता है आपका। इसके बाद भी जो है बाकी बचे हुए भी हम देख लेते हैं। तो 27 में से माइनस किया गया है आपका बी, और बी हो जाता है आपका 2 पर, तो यहाँ क्या आ जाएगा, तो यहाँ आपका 25 आ जाएगा। इसके बाद फिर से हम 27 लेते हैं और 27 में से माइनस करेंगे हम आई, आई हो जाता है आपका 9 पर, और इस तरह से इसका जो माइनस होने के बाद आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 18। 27 में से फिर से माइनस करते हैं तो माइनस हम करते हैं एल, और एल हो जाता है आपका 12 पर। तो इस हिसाब से इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा, 27 में से जब 12 घटाएंगे तो हमारा आ जाएगा 15। ठीक है, और यही जो है क्रम यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद 27 में से हम घटाएंगे जो सबसे लास्ट वाला ई यानी 5, और जब 27 में से 5 घटाएंगे तो आपका आ जाता है 22, और 22 पर हो जाता है आपका वी. ठीक है, तो वी हमें नहीं देखना है, हमें केवल ये सीरीज देखनी है। सबसे पहले 14, 12, 25, 18, 15 और 22, और ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, कुछ इस तरह से इसी सीरीज काम करती है। आपको केवल सीरीज को समझना है। इस तरह के क्वेश्चन अगर आपकी परीक्षा में आता है तो आप उसको फटाक से उसका आंसर लगा सकते हैं। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या हो जाएगा। और ये क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाता है 3। यदि किसी निश्चित भाषा में एक्टिव को A D U J W A के रूप में कोडित किया जाता है तो उस कोड में E double F E C T यानी इफेक्ट को कैसे कोडित किया जाएगा, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाता है 3। इसको आपको देख लेना है किस तरह से हो जाता है।
तो सबसे पहले इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए हमें जो है लिख लेना है आपका एक्टिव को किस तरह से बनाया गया है आपका ईडी। तो सबसे पहले हम एक्टिव लिखेंगे। एक्टिव के बाद हम लिख लेते हैं आपका क्या है ये, ई डी यू जे डब्लू और ये आ जाता है आपका ए। तो किस तरह से इसको बनाया गया है ये हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा। तो यहाँ हम देखेंगे यहाँ ए आ रहा है और इसके बाद में जो है यहाँ पर भी जो है ए आ रहा है, यानी उसी तरह से हम लिखेंगे इफेक्ट को। ठीक है, इफेक्ट को कैसे कोडित करेंगे, तो सबसे पहले हम यहाँ जो है इफेक्ट भी लिख लेते हैं। तो ये आ जाएगा आपका E double F E C T. ठीक है, ये इफेक्ट आ जाता है। और इसको जब सबसे बाद में हम इसका जो है आ रही है रिवर्स कर रखा है हमने, तो ई आ जाता है सबसे बाद में। इसके बाद हमारा आ जाता है, जब हम ई की बात करें तो यहाँ पर भी जो है ई को जो है कुछ रिवर्स करके दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो है हमारा टी आ जाएगा इस हिसाब से। ठीक है, ये टी आपका यहाँ पर आ जाता है। इसके बाद हम दूसरे वर्ड को देखेंगे तो दूसरा वर्ड हमारा लिखा गया है सी, और सी के बाद जो है प्लस किया गया है वन, प्लस वन करने के बाद हमारा नीचे आ जाता है डी, और सभी को जो है इसी तरह से ही किया गया है। ठीक है, सभी में T U I J V W, ठीक है, बाकी को जो है इसी तरह से प्लस वन करा गया है यहाँ पर। तो एफ में जब करेंगे प्लस वन तो एफ के बाद आपका आ जाता है जी, फिर इसमें प्लस वन करेंगे तो यहाँ पर भी जो आ जाता है जी, ई के बाद आपका आ जाता है ई एफ, ठीक है, और सी के बाद करेंगे तो ये आ जाएगा आपका डी। इस तरह से कुछ ये सवाल होने वाला है आपका, और इसका जो करेक्ट आंसर है आपका आ जाता है T G G F D E. तो T G G F D G ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी में। ठीक है, ये इसका हो जाता है करेक्ट आंसर। ये केवल सीरीज आपको समझनी है किस तरह से जो है आपके आंसर दिए जाते हैं, किस तरह से आपको ये करने होते हैं सवाल। समझने की बात है, काफ़ी जो है हार्ड नहीं होते हैं, ईजी होते हैं, और केवल समझने की बात इसमें होती है। ये हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर चार। किस तरह से दिया गया है क्वेश्चन नंबर चार, ये हम देख लेते हैं। तो बात की गई है नॉर्मल की, तो नॉर्मल को लिखा जाता है आपका R P N L B M के रूप में कोडित किया जाता है। तो गैदर को क्या कोड दिया जाएगा, क्या कोड हो जाएगा आपका गैदर का। तो सबसे पहले हमें वही करना है, सबसे पहले हमें लिख लेना है normal, N O R M A L. सबसे पहले हमने नॉर्मल लिख लिया है, ठीक है, ये ए हो जाता है आपका नॉर्मल। और इसके बाद हम लिख लेते हैं इनका जो है ये दिया गया है आपका R P N L B और एम। ठीक है, अब हमें इसका जो है रिलेंट रिलेशन जो है फाइंड करना है, किस तरह से इसका रिलेशन दिया गया है। तो एन से आर को पहुंचाया गया है, एन से आर हमारा किस तरह से आ जाता है ये हमें समझ लेना है।
तो यहाँ जो है हमने देख लिया है, ये जो है हमने तीन तीन पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया है। तो कैसे क्या है, तो यहाँ जो है ये आप देख सकते हैं इस तरह से कुछ ये डिवाइड किया गया है। तो एन का जो है ये हमने एंगल इस तरह से पकड़ा है तो एन आ जाता है, आर का एंगल भी कुछ इस तरह से पकड़ा है और बीच वाले को आपने जो है प्लस वन कर दिया है। प्लस वन कर देंगे तो ओ से आ जाता है आपका पी, ओ आ जाता है पंद्रह नंबर पर, ठीक है, ये आप जानते हैं वो पंद्रह नंबर पर आ जाता है और पी आ जाता है आपका सोलह नंबर पर। इसी तरह से इसको किया गया है, एम आपका कॉर्नर से पकड़कर यहाँ आ जाता है और एल जो है इस कॉर्नर से इस कॉर्नर पर आ जाता है और बीच वाले को प्लस वन करके आ जाता है आपका बी, ठीक है। तो इसी तरह से हमें करना है गैदर को। अब हम गैदर को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम तीन तीन पार्ट में इसको डिवाइड कर देते हैं, जी ए टी और ये हो जाता है आपका एच ई आर, ठीक है। उसी तरह से हमें सबसे पहले टी ले लेना है, जी को हमको कर देना है आपका बाद में और ए में प्लस करेंगे तो ए के बाद आ जाता है आपका बी। इसी तरह से एच आ जाएगा आपका, इसके बाद आर आ जाएगा और ई में जब प्लस वन करेंगे, जब हम यहाँ प्लस वन करने वाले हैं तो प्लस वन के बाद आ जाता है आपका ई एफ, ठीक है। तो ये सीरीज आपकी बनकर हो जाती है रेडी। क्या आ जाती है, T B G, T B G R F H, ठीक है। ये सीरीज आपकी हो जाती है और ये किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ये दिया गया है आपका T B G, T B G दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर एक में, ठीक है। यही हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। आपको केवल समझना है पैटर्न क्या लगा हुआ है। इसके बाद बात करेंगे, यहाँ जो है कुछ दिए गए हैं, इस तरह का पैटर्न जो है काम कर रहा है, ये आपको समझ लेना है। मिगन लैसन लिखा गया है, मीन्स इसका जो है कप बोर्ड हो जाता है इसका आंसर। इसके बाद आपका लासन पियोन मीन्स हार्डबोर्ड लिखा हुआ है, इसका भी जो है क्या हो जाता है ये हम देख लेते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरी है हमें जो है इनको लिख लेना है। हमें लिख लेना है सबसे पहले मेसन गिलास को इसी तरह से एम आई जी ई एन, ठीक है। और ये वर्ड दिया गया है आपका, अलग से उतार लेते हैं इसको, मेसन गिलास, यानी ये कप बोर्ड दिया गया है तो कप अलग हो जाएगा, इसमें बोर्ड अलग हो जाएगा, ठीक है। ये दो दिए गए हैं आपके इसी में, कप बोर्ड यहाँ जो है दिया गया है, ठीक है। और यानी इसका मतलब जो हो जाता है मिगन लेसन का मतलब हो जाता है आपका कप बोर्ड। उसी तरह से लेसन मीन्स का मतलब क्या हो जाएगा, अब यहाँ हम लेसन मीन्स लिख लेते हैं, ये हो जाएगा लेसन और ये हो जाता है पोयन, ठीक है। इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब हो जाता है बोर्ड, बोर्ड और दूसरा वर्ड हो जाता है इसमें वाल्क, ठीक है। अब यहाँ पर जो है लेसन दिया गया है और यहाँ पर जो है आपका दिया गया है लेसन, यहाँ पर भी लेसन दिया गया है, तो कहीं ना कहीं जो है इसमें एक वर्ड कॉमन हो जाता है और कॉमन वर्ड इसमें दिया गया है आपका बोर्ड, ठीक है। कॉमन वर्ड बोर्ड हो जाता है दोनों में, तो इसका मतलब ये हो जाता है जो लेसन है उसका मतलब भी कहीं ना कहीं बोर्ड हो जाता है, ठीक है। इस तरह से आप इसको ध्यान रख सकते हैं, इसी तरह से ये क्वेश्चन करने होते हैं। इसके बाद जो हमारी तीसरी लाइन थी वो क्या थी, तो तीसरी लाइन हमारी हो जाती है, ये हो जाती है सी यू ओ पी और D A N S A, ठीक है, ये हो जाती है हमारी। और इसका जो मीनिंग हो जाएगा तो इसका मीनिंग हो जाएगा आपका पुल मैन, ठीक है, ये दो अक्षर हो जाते हैं, पुल मैन इसका जो है आंसर हो जाता है। और अब आपको बताना है वाल्क जो है आपका वे दिया गया है, इसका अर्थ क्या है, वाल्क वे आपको बताना है। तो वे जो है इसमें कहीं भी नहीं दिया गया है, ठीक है, वाल्क दिया गया है तो वाल्क का जो है आपको देख लेना है। तो ये जो प्योन बचा हुआ है यहाँ पर हमारा, ये वाल्क की फुल वो आ जाता है, तो इसमें से हमें देख लेना प्योन किस किस में दिया गया है। सबसे पहले आपको इन क्वेश्चन को एलिमिनेट करके देख लेना है। तो आपको देख लेना है वाल्क, ठीक है, यहाँ जो है आपका हमें सर्च करना है वाल्क वे, वे भी हमें देखना है और हमें जो है वाल्क भी देखना है। तो वाल्क तो आपको यहाँ से मिल गया है, ठीक है, ये कॉमन हो जाता है, तो इसमें से प्यो पोएन बचता है, तो पोएन की जगह वाल्क दिया गया है। और पोएन किस में लिखा गया है, तो पोएन दिया गया है हमारा दो ऑप्शन में, तो दो तो हमारे एलिमिनेट हो जाते हैं इस तरह से, ठीक है। अब बचते हैं हमारे दो। अब हमें देखना है पोएन का तो हमारा मतलब हो जाता है वाल्क, और माइगन जो है ये कहाँ दिया गया, तो माइगन जो है दिया गया है हमारा ऑप्शन नंबर ए में, और माइगन का जो अर्थ दिया गया है वो दिया गया है आपका कप, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं कप दिया गया है आपका माइगन का मतलब। तो इस तरह से माइगन जो है ये कप हो जाता है और आपका बच जाता है, तो ये भी आपका हो जाता है एलिमिनेट। इसके बाद आपका बच जाता है पॉइंट फोर्स, ठीक है, और ये जो फोर्स है ये कहीं भी नहीं दिया गया है, इसका मतलब ये है कि जो, जो वाल्क वे है इसका मतलब हो जाता है आपका सी, ठीक है, सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। और इसी तरह से आपको ये क्वेश्चन करने होते हैं जल्दी से। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, एक निश्चित कोड भाषा में यदि शब्द रजिस्ट्रेशन को ये लिखा जाता है T S I G E R N O I T R के रूप में कोडित किया जाता है, तो उसी भाषा में कम फायर को किस शब्द से कोडित किया जाएगा, कम फायर को क्या लिखा जाएगा ये आपको बताना है। तो सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हैं जो रजिस्ट्रेशन वर्ड लिखा हुआ है कहीं ना कहीं इससे जुड़ा हुआ हमें लग रहा है, ठीक है, T S I G E R N O I T R, ये कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि रजिस्ट्रेशन का जो है कहीं ना कहीं ये एक एक सीरीज जो है छोड़कर हमें दी गई है। तो सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन लिख के देख लेते हैं, रजिस्ट्रेशन किस तरह से ये आ जाएगा, R E G I S T R A T I O N. सबसे पहले हमने रजिस्ट्रेशन लिख लिया है और इसके बाद इसको क्या कोडित किया गया है, तो इसको कोडित किया गया है आपका T S I G E R, R के बाद आपका आ जाता है एन, और ओ आई टी ए आर, ठीक है, कुछ इस तरह से दिया गया है। तो हमको जो है देख लेना है, यहाँ पर आर दिया गया है और यहाँ पर भी आर दिया गया है। हमें जो है कहीं ना कहीं इनको तोड़ कर एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। इधर आपके वर्ड बच जाते हैं छः, ठीक है, और इधर भी आपके वर्ड हो जाते हैं छः, इधर आपके वर्ड बचते हैं पाँच और इधर भी आपके वर्ड बचते हैं पाँच, ठीक है। इस तरह से हम इसको तोड़ कर देखेंगे तो हमारा क्या निकल कर आता है, तो ये आ जाएगा आपका टी, ठीक है। इस तरह से कुछ ये जो है विपरीत अक्षर यहाँ पर दिए गए हैं। तो एस की बात करेंगे, ऐसा आपका यहाँ पर आ जाता है, तो यहाँ पर आपका आ जाता है ई, ठीक है, ये ई दिया गया है। इसके बाद आपका जी यहाँ पर आ जाएगा और आई जो है इस तरह से आ जाता है, ठीक है। उसी तरह से हमें जो है करना है कैंप फायर का। तो कैंप फायर को जब हम लिखेंगे तो कैंप फायर कुछ इस तरह से यहाँ पर लिखा जाएगा। तो बात करेंगे कैंप फायर के बारे में, तो कैंप फायर को थोड़ा सा लिखना पड़ेगा हमें, C A M P F I R E, ठीक है। इनको जो हमें विपरीत अक्षर इसके देख लेना और इसको जो है दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। तो विपरीत अक्षर कैसे देखना है, तो सबसे पहले हमारा पी आ जाएगा और सी आपका आ जाता है सबसे लास्ट में। इसके बाद आपका जो एम है वो कुछ इस तरह से आ जाएगा और ए आपका आ जाएगा इस तरह से। P M A C, P M A C यहाँ दिया गया है और पी एम ए सी किस ऑप्शन में दिया गया है, तो पी एम ए सी दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी में। यही हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। उसी तरह से हम यहाँ देख लेते हैं, जो एफ है वो सबसे बाद में आ जाएगा, ई है वो सबसे पहले आ जाएगा, आई है ये इसके बाद में आ जाएगा और आर जो है कुछ इस तरह से आ जाएगा। P M A C E R I F, ठीक है, तो ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी में। और इसी तरह से ये क्वेश्चन आपको करने होते हैं। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है, एक निश्चित भाषा में ट्रू को 1759, किक को 4384 और चैन को लिखा जाता है आपका 82630 के रूप में कोडित किया जाता है। उसी कोड में किचन को क्या लिखा जाएगा ये आपको बताना है, किचन आपको लिखना है। तो सबसे पहले हमें ट्रू देख लेना है, ट्रू को जो है आपका लिखा गया है 1759 और ये किस तरह से दिया गया है तो ये हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे ट्रू, ट्रू को लिखा गया है आपका 17, तो ये जो है कहीं तक भी इससे मैच नहीं हो रहा है, ठीक है। ट्रू को आपका लिखा गया है 1759, तो ट्रू का और इनका जो है कोई भी रिलेशन नहीं फाइंड हो रहा है। इसके बाद किक की बात करेंगे, के आई सी के, किक को लिखा गया है आपका 4384, तो दो फोर आ रहे हैं, दो इसमें के हैं, तो कहीं ना कहीं जो है के को 4 यहाँ पर दिखाया गया है, के को 4 कहा जाएगा। उसी तरह से चैन को दिखा गया है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये अपनी तरफ से ही इन्होंने दिया हुआ है आंसर। चैन को लिखा गया है 8 2 6 3 0, ठीक है, कहीं भी जो है इनका रिलेशन फाइंड नहीं हो रहा है, ठीक है। किक का केवल हो रहा है, तो किक में जो है 4 दिया गया है, के को 4 कहा गया है, उसी तरह से टी को आपका 1 कहा गया है, आर को 7 कहा गया है और यू को 5 और ई को आपका 9 कहा गया है। तो हमें किचन का जो है फाइंड करना है, तो किचन हम देख लेते हैं, के I T C H E N, ठीक है, ये हो जाता है आपका किचन। इसके बाद जब हम बात करेंगे तो के को क्या कहा गया था, तो के को कहा गया था हमारा चार। इसी तरह से हम इसी में से जो है निकाल लेते हैं, ठीक है। इसके बाद आई आ जाती है तो आई को हमारा तीन कहा गया है, यहाँ आप देख सकते हैं दूसरे नंबर पर, ये भी दूसरे नंबर पर, तो आई को कहा गया है हमारा तीन। टी की बात करेंगे, टी किस में दिखाया गया, तो टी दिखाया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए में, और इसको भी जो है कहा गया है एक, ठीक है। टी को एक कहा जाएगा। सी को कहा गया है तो सी हो जाता है आपका यहाँ पर, सी को कहा गया है आपका आठ, ठीक है। यहाँ आप चेक कर सकते हैं सभी में सी को आठ कहा गया है। तो ये हो जाता है इसका कुछ इस तरह से करेक्ट आंसर आपका आने वाला है। और इसका पहला अंक आपसे पूछा गया था तो पहला अंक इसका बता दिया गया है, पहला अंक हो जाता है इसका चार। पूरे क्वेश्चन को हल करने की कोशिश करेंगे तो ये हो जाता है जो एच है तो एच दिया गया है आपका दो पर, ये हो जाता है। ई आ जाएगा तो ये हमने अभी ये आपका ई दिया गया है ट्रू में, तो ई की वैल्यू हो जाती है आपकी नाइन। इसके बाद एन बच जाता है तो एन हमारा दिया गया है यहाँ पर चैन में, और ये हो जाती है इसकी जीरो वैल्यू हो जाती है आपकी एन की, ठीक है। तो कुछ इस तरह से ये पूरी सीरीज जो है यहाँ पर आ जाती है। Four three one eight two nine zero ये हो जाता है किचन का कोड, लेकिन हमसे पूछा गया था पहला अंक किचन का, तो पहला अंक हमने बता दिया है, तो पहला अंक इसका हो जाता है ये चार, ठीक है, ये हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। इसके बाद बात करेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाता है नेक्स्ट। अल्फा को आपका कहा जाता है one zero one, one zero two कहा जाएगा, और इसी तरह से जो है सभी कहा जाना है। और बेटा को क्या कोड होगा, बेटा का, बेटा का कोड आपको बताना है क्या हो जाएगा। तो इस सीरीज थोड़ा सा समझने की बात है, बड़ी इजी होती है, ठीक है, तो इतना हार्ड भी आप नहीं कह सकते हैं, थोड़ा सा समझने की बात होती है केवल रीजनिंग में, और आपको केवल पैटर्न समझना है किस किस तरह के आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और ये सभी क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पहले भी पूछे गए हैं। तो चलिए बात करेंगे यहाँ पर किस तरह से जो है, सबसे पहले हम अल्फा लिखेंगे, ये आपका दिया गया है A L P H A, ठीक है। तो ए की बात करेंगे तो ए को कहा गया है आपका एक सौ एक, एल को कहा गया है एक सौ बारह, पी को कहा गया है एक सौ सोलह, और एच को कहा गया है एक सौ आठ, और ए को क्या कहा गया है तो ए को कहा गया है एक सौ एक। तो ये आप ये समझ लीजिए, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, तो ए को कहा गया है एक सौ एक। तो ए की वैल्यू क्या होती है, तो ए की वैल्यू होती है एक, और इसमें केवल हमारा जो है हंड्रेड को ऐड कर दिया गया है। तो हंड्रेड प्लस वन करेंगे तो ये कितना हो जाता है, हंड्रेड जीरो वन ये हो जाता है। उसी तरह से हम अगर अपना थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो एल की वैल्यू हो जाती है हमारी बारह, ठीक है, एल बारह पर हो जाता है। तो जब बारह में हम हंड्रेड जोड़ेंगे, हंड्रेड प्लस बारह करेंगे तो ये हमारा हो जाता है एक सौ बारह, ठीक है। ये हमारी ट्रिक जो है इसमें काम कर रही है। पी हमारा हो जाता है सोलह पर, और सोलह पर भी जो है हम इसमें हंड्रेड जोड़ेंगे तो ये आपका हो जाता है सोलह, तो एक सौ सोलह इसका आ जाता है करेक्ट, ठीक है। उसी तरह से एच की बात करेंगे तो एच हमारा हो जाता है आठ पर, और सौ में जब हम आठ जोड़ेंगे, आठ ऐड करेंगे तो ये हमारा हो जाता है एक सौ आठ, ठीक है। इस तरह से जो है हंड्रेड ऐड किया गया है उसकी प्लेस वैल्यू में।
ठीक है। तो प्लेस वैल्यू में जब हंड्रेड ऐड करेंगे तो उसी तरह से बेटा का पूछा गया है, तो बेटा हम लिख लेते हैं सबसे पहले, ठीक है, बी ई टी ए, ये हो जाता है हमारा बेटा। और बेटा की बी हो जाता है दो पर, ई हो जाता है पाँच पर, टी हो जाएगा बीस पर और ए हो जाता है हमारा एक पर। और जब हम इसमें प्लस जो है हंड्रेड करेंगे सभी में, ठीक है, सभी में हम जो है प्लस हंड्रेड करने वाले हैं, तो पहले वाला हमारा एक सौ दो हो जाएगा। जब पाँच में सौ ऐड करेंगे तो एक सौ पाँच हो जाएगा, बीस में करेंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा और एक में करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ एक। कुछ इस तरह से ये आंसर आपका आने वाला है। और ये आंसर किस में दिया गया है, तो ये आंसर दिया गया है एक सौ दो, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, तो ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है, यही हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। सबसे पहले एक सौ दो आ जाएगा, फिर एक सौ पाँच आ जाएगा, एक सौ बीस और एक सौ एक आपका आने वाला है, ठीक है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को बड़े ही आराम से सोल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन junior assistant की परीक्षा में पूछे गए हैं पिछली परीक्षाओं में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ के बारे में। यदि रोज़ को कूटित किया जाता है थ्री एट फाइव सिक्स के रूप में, तो चेयर को कूटित किया जाता है एट नाइन सेवन सिक्स के रूप में और प्रीच को कूटित किया जाता है तेईस सड़सठ नवासी के रूप में। तो सर्च के लिए कूट क्या होगा, सर्च का कूट आपको बताना है क्या हो जाता है। तो इसमें भी जो है पिछले क्वेश्चन की तरह हम देख लेते हैं। आर का जो है आर ओ एस ई और इसका जो रिलेशन बनाया गया है थ्री एट फाइव सिक्स से, जबकि इसका रिलेशन जो है थ्री एट फाइव सिक्स से नहीं बनाया गया है, नहीं होता है कुछ भी। तो इस और इसको जो है काल्पनिक रूप से ये नंबर दे दिए गए हैं। उसी तरह से चेयर को दिए गए हैं, तो C H A I R, chair को क्या नंबर दिया गया है, तो चेयर को दिया गया है आपका एट नाइन सेवन सिक्स थ्री, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं जो है इसी में से निकल कर आ जाएंगे पूरे नंबर। प्रीच की बात करेंगे तो आपका हो जाता है P R E A C H. Preach की बात करेंगे तो प्रीच में आपको दिया गया है तेईस सड़सठ और ये हो जाता है आपका एटी नाइन। उसी तरह से सर्च की बात करेंगे अब हम, तो S E A R C H, तो सी एच यहाँ दिया गया है, तो सी एच के लिए क्या हो जाता है, तो सी एच के लिए आपका एट्टी नाइन, ठीक है। तो एट्टी नाइन जो है ये हमारा आ जाता है सबसे बाद में, ठीक है। यहाँ हमारे एट्टी नाइन को कोडित कर लेते हैं सबसे बाद में। इसके बाद आपका एस देख लेना है, तो एस हमारा ये रोज़ में आ जाता है और इसमें दिया गया है ये तीसरे नंबर पर, तो यहाँ पर आ जाता है हमारा पाँच। ई है कहीं पर तो ई हमारा हो जाता है रोज़ में ही, और ई की जो वैल्यू है ये आपकी हो जाती है सिक्स, ठीक है। इस तरह से जो है ये काल्पनिक वैल्यू दी गई है सभी नंबर की। इसके बाद ए आ जाता है, तो ए दिया गया है हमारा चेयर में और ये हो जाता है आपका सात नंबर ए का हो जाता है। आर की बात की गई है तो आर आपका आ जाता है ये तो आर की जो वैल्यू है वो दी गई है आपकी तीन, ठीक है। यहाँ पर भी तीन दी गई है आर की वैल्यू, और प्रीच में भी आर की वैल्यू दी गई है आपकी तीन। तो कुछ इस तरह से ये नंबर हो जाता है आपका। तो ये नंबर आ जाता है five six seven three eight nine, और ये किस ऑप्शन में दिखाया गया है, तो ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी में, छप्पन तिहत्तर एटी नाइन, ये हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। बड़े आराम से इन क्वेश्चन को आप कर सकते हैं, केवल आपको इसके पैटर्न का पता होना चाहिए किस तरह का इसमें पैटर्न लगा हुआ है। इसके बाद हमारा हो जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी निश्चित कूट में प्रोडक्शन को Q P C V H U M T लिखा जाता है, इसी कूट में ओरिएंटेशन को किस प्रकार से लिखा जाएगा। ओरिएंटेशन आपको बताना है किस तरह से लिखा जाएगा ओरिएंटेशन। तो यहाँ जो है सबसे पहले हम प्रोडक्शन की जांच करेंगे, प्रोडक्शन जो है किस तरह से यहाँ लिखा गया है। तो सबसे पहले हम प्रोडक्शन देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारा पी आ जाएगा, R O D U C T I O N और एस, ठीक है। ये किस तरह से दिया गया है, तो यहाँ दिया गया है हमारा ये Q Q P C V E U H P M और टी। तो इसका जो रिलेशन है वो हमें फाइंड करना है, किस तरह से जो ये हम इनका दिया गया है, क्यों दिया गया है, किस तरह से दिया गया है, ये हमें बताना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पी से क्यू किस तरह से आता है। तो पी से क्यू कब आएगा, तो जब हम पी क्यू, पी के तुरंत बाद आपका क्यू आ जाता है, यानी यहाँ पर जो है प्लस वन किया गया है। आर के बाद जो है ये माइनस किया गया है, तो आर का जब हम एक माइनस करेंगे तो माइनस वन करेंगे तो आपका आ जाता है क्यू, ठीक है। कुछ इस तरह से जो है यहाँ सीरीज चल रही है। ओ के बाद प्लस वन करेंगे तो ओ के बाद प्लस वन करेंगे तो पी आ जाएगा, और डी से एक माइनस करेंगे, माइनस वन करेंगे तो ये आपका आ जाता है सी। यू से जब प्लस वन करेंगे तो, और इसके बाद हम देखेंगे सी के बाद जो है ये आपका आ रहा है ई, तो ई सी डी ई, तो यहाँ पर हुआ है आपका प्लस दो। इसके बाद टी के बाद यू, तो टी यू यहाँ पर जो है प्लस वन हुआ है टी यू। आई के बाद एच आ जाता है तो यहाँ पर जो है हुआ है माइनस वन। ओ के बाद पी आ जाता है प्लस वन हो जाएगा। एन के बाद एम आ जाता है माइनस वन हो जाएगा, और एस के बाद टी यहाँ पर जो है प्लस वन हो जाएगा। केवल आपका देखना है यहाँ पर जो है फाइव नंबर पर जो है प्लस दो किया गया है और बाकी सभी में सीरीज चल रही है प्लस वन और प्लस माइनस की। उसी तरह से आपको देख लेना है ओरिएंटेशन। तो बात करेंगे O R I E N T A T I O N, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका ओरिएंटेशन। और इस तरह से जब हम इसमें प्लस वन करेंगे तो ओ के बाद आपका आ जाता है पी, ठीक है। ओ पी आ जाएगा, ओ पी दिया गया है आपका, तो ये हमारे जो है एलिमिनेट हो जाता है पहले वाला। और इसके बाद आर के बाद जब माइनस वन करेंगे तो आर से जब माइनस वन करेंगे तो आपका आ जाता है, तो आपका आ जाएगा क्यू, क्यू आर, ठीक है, ये हो जाता है। फिर हम आई में प्लस वन करेंगे तो आई जे, जे आ जाएगा यहाँ पर, और इस तरह से ये दो ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो जाते हैं, दो आपके बच जाते हैं। ई के बाद आप जब प्लस यहाँ पर करेंगे माइनस वन और ई का जब माइनस वन करेंगे तो यहाँ पर आ जाता है आप डी, ठीक है, डी ई, ये डी आ जाएगा। एन के बाद फिर से हम जो है प्लस वन करेंगे, प्लस वन करने के बाद एन के बाद आपका आ जाता है ओ, ठीक है, इस तरह से ये आ जाता है। और यहाँ पर जो है पाँचवें पॉइंट में हमने दिया गया है प्लस दो किया गया है पाँचवें पॉइंट पर, तो टी के बाद जब हम प्लस दो करेंगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा वी, टी यू वी. यहाँ पर केवल प्लस दो हुआ है और बाकी में जो है प्लस वन और प्लस माइनस वन का जो है पैटर्न लगा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ तक हमें देख लेना है। सबसे पहले P Q J D O V, P Q J D O V, तो ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। इस तरह से जो है ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बाकी के जो है हम आपको कल करा देंगे और आज के लिए इतना ही। और चलिए दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।